हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मुशर्रफ हुसैन आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने इस चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं कि क्या बदलते मौसम भी हमारे शरीर पे या हमारे स्वास्थ्य पे कोई दुष्प्रभाव डालते हैं, या क्या हमें बदलते मौसम में अपने आप को बदलने की ज़रूरत है सो that हम इन बीमारियों से या इन दुष्प्रभावों से बचे रहें। ये आपने देखा होगा दोस्तों, बहुत बार सुना होगा कि नहीं सर्दी के मौसम में हार्ट अटैक का रेट बढ़ जाता है, तो क्या ये सही बात है या मिथ है? ये सही बात है, ये मिथ नहीं है। सर्दी के मौसम में हार्ट अटैक का नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ना सिर्फ हार्ट अटैक बल्कि स्ट्रोक के केसेस भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ऐसा होता क्यों है? तो दोस्तों ये समझने के लिए कि इसके कारण क्या है, ऐसा क्यों होता है, सर्दी के मौसम में हार्ट अटैक का नंबर क्यों बढ़ जाता है, या इसके कारण क्या है, या इनसे बचा कैसे जा सकता है, ये सब समझने के लिए आपको मेरे साथ आखिर तक इस वीडियो में बने रहना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके आ, तीन मुख्य कारण हैं। पहला कारण दोस्तों ये हो जाता है कि सर्दी के दिनों में आपने देखा होगा कि Pollution का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ख़ासतौर से मेट्रो सिटीज़ में। और दिल्ली का तो हाल आप लोग जानते ही हैं कि नवंबर आते ही यहाँ पे धुंध और गर्द और धुआं और धूल इतना ज़्यादा Pollution हो जाता है कि आपके लिए सांस लेना मुश्किल होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं सांस की बीमारियों से सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ता है heart के ऊपर, और ये भी एक कारण बन जाते हैं heart की डिजीज़ के बढ़ावा मिलने में। लेकिन इसके दूसरी तरफ एक चीज़ और है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जब एटमॉस्फेयर में या वातावरण में जो pollutants हैं उनका लेवल अगर ज़्यादा हो जाए, ख़ास तौर से जो low molecular weight या ऐसे pollutants जिनका साइज़ बहुत छोटा होता है, तो ये सारे जितने भी pollutants हैं वो हमारे ऑर्गन्स पे एक irritant के तरह से काम करते हैं। इसी कारण जब ये pollutants लंग्स में जाते हैं तो लंग्स की जो इनर लेयर है या लंग्स की जो हम कह सकते हैं जो सांस लेने की बारीक बारीक नालियाँ हैं उनको इरिटेट करते हैं, जिसकी वजह से सांस की बीमारियां, दमा या सी ओ पी डी जिनको कहते हैं, उस तरह की बीमारियां डेवलप हो जाती हैं। तो यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि जो heart को आर्टरीज जाती हैं उनको coronary arteries कहते हैं। अगर ये pollutants बहुत ज़्यादा ब्लड फ्लो में हो जाते हैं तो coronary arteries में भी उसी तरह की प्रक्रिया होती है, वहाँ पे ये irritant का काम करते हैं, जिसकी वजह से इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसको लेमैन टर्म में हम कह सकते हैं जी सूजन आ जाती है या स्वेलिंग हो जाती है। तो जब वहाँ पे इन्फ्लामेशन होता है, बार बार इन्फ्लामेशन होता है, तो उस लेयर के नीचे कुछ प्लाक्स या कुछ खून के थक्के आप कह सकते हो, इस तरह का जमवाड़ा वहाँ पे शुरू हो जाता है और आर्टरीज जो है वो सख्त हो जाती है। जब ये आर्टरीज सख्त हो जाती हैं या दोनों तरफ से इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उसके कारण जो ब्लड का फ्लो है heart की तरफ, तो वो ब्लड फ्लो कम हो जाता है। तो अगर ब्लड फ्लो कम हो जाता है तो उसकी वजह से oxygen की सप्लाई भी कम हो जाती है और यही एक कारण होता है heart attack का। तो ये तो एक फैक्टर था।
दूसरा फैक्टर दोस्तों क्या होता है, जैसे भौतिकी विज्ञान का या फिजिक्स का एक नियम है कि सर्दी के दिनों में चीज़ें सिकुड़ जाती है। आपने एक सवाल भी सुना होगा अपने स्कूल के दिनों में कि सर्दी के दिनों में जो रेल की दो पटरी हैं उनके बीच में गैप कम हो जाता है, बढ़ जाता है। तो वो उसी तरीके से उसी आधार पे जो हमारा शरीर है उस पर भी उसी तरह का असर होता है। तो ये इफ़ेक्ट जब coronary arteries पे पड़ता है, यानी कि जब सर्दी के दिनों में coronary arteries भी सिकुड़ने लगती हैं या कॉन्स्ट्रिक्ट होने लगती हैं, और जब आर्टरीज कॉन्स्ट्रिक्ट होती हैं या सिकुड़ती हैं तो उनका ल्यूमेन छोटा हो जाता है, और जब ल्यूमेन छोटा होता है तो ब्लड सप्लाई heart की तरफ रेस्ट्रिक्ट हो जाती है, और जब रेस्ट्रिक्ट हो जाती है ब्लड सप्लाई तो खून की सप्लाई के साथ साथ oxygen की सप्लाई भी कम हो जाती है। और heart attack की डेफिनेशन भी यही है कि जब खून की सप्लाई या oxygen की सप्लाई heart को कम हो जाती है या बंद हो जाती है तो उसी कंडीशन को heart attack कहा जाता है। तो दूसरा ये फैक्टर है कि ये भी heart attack को बढ़ावा देता है, क्योंकि ये ख़ास तौर से सर्दी के दिनों में होता है। तीसरा कारण दोस्तों ये होता है कि सर्दी के दिनों में आपने देखा होगा कि एक्सट्रीमिटीज़ या पेरिफेरी जो हमारा है वो ठंडा होता है, तो heart को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है बॉडी को वार्म रखने के लिए, क्योंकि ये ब्लड की सप्लाई जहाँ जहाँ जाएगी वहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। कि जब peripheries या हमारे हाथ पैर जो है वो ठंडे होते हैं तो उस समय heart को मेहनत करनी पड़ती है उस ब्लड को बॉडी के peripheries एक्सट्रीमिटीज़ तक पहुँचाने के लिए। जब heart को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, उसका लोड ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो उसकी oxygen की डिमांड भी बढ़ जाएगी। तो इस कारण से सर्दियों के दिनों में heart की oxygen की डिमांड बढ़ जाती है। जैसे हमने ऊपर बात की, जो दो फैक्टर थे वो दोनों लीड कर रहे हैं जिससे oxygen की सप्लाई कम हो रही है। तो एक तरफ तो heart की oxygen की डिमांड बढ़ती जा रही है और दूसरी तरफ जो है oxygen की सप्लाई कम हो रही है। तो ये कारण बन जाता है एंजाइना का, या अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो heart attack का। अब इसमें कुछ कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स भी होते हैं, ऐसे नहीं कि हर एक किसी को heart attack हो सकता है। उसमें एक एज जो है वो बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर होता है, क्योंकि एज के साथ साथ उन आर्टरीज में पहले से फैट डिपॉजिट्स होते हैं, प्लाक्स होते हैं, और ये दो और अगर ये एग्रीवेटिंग फैक्टर्स आ जाते हैं तो वो heart attack को बढ़ावा दे देते हैं, जिसकी वजह से heart attack जल्दी आ जाता है। या दूसरे कुछ कोमॉर्बिडिटीज़ होती हैं, पहले किसी को cardiovascular डिजीजेज हैं, या किसी को हाइपरटेंशन है, या किसी को डायबिटीज़ मेलाइटस है, तो ऐसे मरीजों को ख़तरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है सर्दी के दिनों। तो ये तीन बड़े फैक्टर्स हैं जो heart attack का मुख्य कारण बन जाते हैं सर्दी के दिनों में या सर्दी के मौसम में। तो दोस्तों ये तो आपने समझ लिया कि ये कारण क्या है, अब इसे बचा कैसे जा सकता है। बचने का आसान साधन है दोस्तों, सर्दी के दिनों में कोशिश की जाए ख़ास तौर से उन लोगों को जो उम्र दराज हैं या जिनकी कोमॉर्बिडिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं कि वो अपना घर में रहें, बाहर ज़्यादा ना निकलें और बॉडी को वार्म रखें। जिस कमरे में आप रहते हैं उस कमरे को वार्म रखें, ठंड से बचना है, कपड़े अच्छे से पहन के रखें। दूसरा, इंटेक ज़्यादा रखें, आप पानी ज़्यादा पिएं। अगर आप पानी ज़्यादा पिएंगे ब्लड का सर्कुलेशन और फ्लो सारी बॉडी में ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तीसरा, आप गर्म पेय पदार्थ का इस्तेमाल करें, ख़ासतौर से सर्दी के दिनों में, इसमें आपका कहवा, चाय, कॉफ़ी इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं, तो इससे भी आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और ये हृदयाघात या हार्ट अटैक के चांसेस कम हो जाएंगे। आपका लाइफ स्टाइल आपको बदलना पड़ेगा। अगर आपका इस तरह का लाइफ स्टाइल है कि आप कम मेहनत करते हैं तो ज़रूरी है आपके लिए कि आप कम से कम रोज़ाना 30 से 35 मिनट चहलकदमी करें, वॉकिंग करें, एक्सरसाइज करें। रूटीन एक्सरसाइजेज बहुत ज़रूरी हैं। अपने खान पान में उन चीज़ों को बिल्कुल हटा दें जिनमें बहुत ज़्यादा फैट हो, ख़ासतौर से एनिमल फैट या रेड मीट तो अपने खाने में बिल्कुल ना रखें। नमक का सेवन कम करें, नमक बहुत ज़रूरी है बॉडी के लिए, लेकिन नमक जितना कम रखेंगे उतना वो आपके रक्तचाप को या ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखेगा। उसके अलावा दोस्तों, जो स्ट्रेस के कारण है उनसे बच के रहें। और बहुत बड़ी चीज़ है, अगर जो लोग स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग जो है वो तंबाकू जो है वो आपके आर्टरीज़ में बहुत जल्दी से ये प्लैक्स बनाता है और जो कारण बढ़ता है हार्ट अटैक का। सबसे ज़्यादा जो हार्ट अटैक के केसेस होते हैं वो स्मोकर्स मिल, मिलते हैं। आप अल्कोहल का सेवन भी कम से कम करें और स्मोकिंग तो बिल्कुल बंद कर दें। अगर आप ये सारे उपाय कर लेते हैं तो I am very sure कि सर्दी हो या गर्मी, आप अपने आप को हार्ट अटैक से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कर लें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको लगता है कि कोई आपको फीडबैक देना है, कोई सजेशन देना है या आपकी क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।